Hi friends, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के व्हिडीओ में हम आपको बताएंगे कि अंडे वाली जो मुर्गियां होती है उनको आपको कौन सी medicine देना है जिस कारण आपके अंडों की तादाद यानी अंडे देने की संख्या भी मुर्गी की बढ़ जाए और साथ ही अनफर्टिलाइज अंडे कम निकले और वो स्वस्थ भी रहे। यह सभी जानकारी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जो आप स्क्रीन पर अभी फ़िलहाल ostovet और vimeral देख रहे हो, इनको आपको आपस में मिलाकर मुर्गियों को देना पड़ेगा। साथ ही इसके साथ आपको Lixenpowder भी देना है, जिस कारण आपकी मुर्गियों की अंडे देने की तादाद यानी मुर्गियां अंडे ज़्यादा देगी। साथ ही दोस्तों उनके शरीर की पूरी तरह से कमज़ोरी दूर हो जाएगी। जी हाँ, वो कमज़ोर नहीं रहेगी। साथ ही वो जो अंडे दे रही है उसमें से अनफर्टिलाइज अंडे बहुत कम निकलेंगे, फर्टिलाइज अंडों की संख्या ज़्यादा रहेगी, जिससे आप उसका हैचिंग में इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप ostovet और vimeral और साथ में Lixenpowder अगर मुर्गियों को देते हो तो आपके बर्ड्स में की जो कमज़ोरी है वो पूरी तरह से दूर हो जाती है और साथ में रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ जाती है। रोग प्र-, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ने के कारण मुर्गियों के अंदर किसी तरह का कोई वायरस नहीं रहता और मुर्गियों के थ्रू अंडों में वायरस जाने का जो खतरा होता है दोस्तों वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। इसीलिए अंडे ज़्यादातर फर्टिलाइज मिलते हैं। साथ ही दोस्तों ostovet और vimeral इनमें इतने प्रोटीन होते हैं, उस कारण आपके मुर्गियों के फीड में जो कमी है वो कमी दूर हो जाती है और उनको पूरी तरह से फीड में खुराक मिल जाती है। इसीलिए उनकी जो अंडे देने की तादाद है वो भी बढ़ जाती है। साथ में आपके मुर्गे मुर्गियाँ पूरी तरह से हेल्दी रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, ostovet और vimeral इनका मिश्रण दोस्तों आपके मुर्गियों को हेल्दी तो रखेगा ही, बट उनको पूरी तरह से स्वस्थ रखने के लिए और अंडों की तादाद बढ़ाने के लिए आपको उसमें एक काम और करना पड़ेगा, आपको Lixenpowder भी देना है। तो आप पहले ये medicine देने का पूरा तरीका सुन लीजिए। आपके पास जितनी भी मुर्गियां हैं अंडे देने वाली, उसके साथ मुर्गे वगैरह चूज़े वगैरह रहते, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप सबको दे सकते हो। लेकिन देना कैसे? तीन दिन आपको कंटिन्यू ostovet और vimeral का मिश्रण देना है। मान लो आपने एक तारीख, दो तारीख, तीन दिन पानी में अगर ostovet और vimeral दे दिया, vimeral दे दिया, तो वहाँ से दस दिन तक आपको उन्हें कोई medicine नहीं देनी है। एक दो तीन, मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको डेट बता रहा हूँ, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख को आपने ostovet और vimeral दिया, उसके बाद आपको दस दिन तक कुछ भी नहीं देना है।
फिर उसके 10 दिन बाद आपको तीन दिन के लिए Lixenpowder देना है पानी में, वही मुर्गियों को एक लीटर पानी में आधा ग्राम, वही मुर्गियों का आप तीन दिन Lixenpowder कीजिए। Lixenpowder तीन दिन का कोर्स कंप्लीट होने के बाद वहाँ से 10 दिन बाद आप फिर से ostovet और vimeral का मिश्रण दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जब ostovet और vimeral का मिश्रण दे के हो जाएगा, वह उसके 10 दिन बाद आपको फिर से Lixenpowder देना है। ये आपको सिलसिला ऐसा ही चलते रहना है। एक बार और सुन लीजिए, तीन दिन ostovet और vimeral, उसके 10 दिन सादा पानी, उस 10 दिन सादा पानी देने के बाद में तीन दिन के लिए Lixenpowder, और वहाँ से 10 दिन और सादा पानी, और फिर ostovet और vimeral का मिश्रण, फिर वहाँ से 10 दिन और सादा पानी और फिर Lixenpowder. ये ऐसा ही आपका रोलिंग यानी साइकिल चलती रहेगी। इससे आपकी मुर्गियाँ पूरी तरह से स्वस्थ रहेगी, हेल्दी रहेगी, बीमारी मुक्त रहेगी, उसमें किसी तरह का कोई वायरस रहने का कोई चांस बचेगा नहीं। इससे आपके अंडों की तादाद भी बढ़ जाएगी और मुर्गियाँ जितनी अंडे देगी उसमें से 95% आपके अंडे फर्टिलाइज ही निकलेंगे, अनफर्टिलाइज अंडे बहुत कम हो जाएंगे। इस तरह से आप अपने मुर्गियों को स्वस्थ रख के अंडों का उत्पादन ज़्यादा ले सकते हो। लेकिन ध्यान रखना, अगर इसके बीच में आपकी किसी तरह की कोई वैक्सीन आती है तो वैक्सीन के दो दिन पहले और दो दिन बाद किसी तरह की medicine का प्रयोग ना करें। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।